नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज राजवंशी आप सबका Nalanda online classes पर स्वागत करता हूं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, इस चैनल के माध्यम से लगभग सभी गवर्नमेंट जॉब के वनडे एग्जाम की तैयारी कराई जा रही है। उसको देखते हुए मैं आपको बता दूं, मैंने कैलेंडर यहाँ पर REASONING का चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है और आज यहाँ पे लेक्चर टू होगा। और उससे क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ और बता देना चाहता हूँ। जैसे कि यूपी पुलिस का री एग्ज़ाम होने वाला है, उसको देखते हुए मैं यहाँ पे आपकी एक REASONING की मॉक टेस्ट की सीरीज चलाना चाह रहा हूँ, जो कि आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगी। यानी कुल मिला के अगर REASONING के स्लॉट की बात करें यूपी पुलिस में, वो तकरीबन आपके 55 क्वेश्चंस आते हैं। 55 क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन जो होता है आपका दो नंबर का होता है, यानी आपके 110 मार्क्स के टोटल वो REASONING का स्लॉट बनेगा। उसको देखते हुए लगभग बहुत ही जल्दी मैं आपको REASONING के पूरा का पूरा मॉक टेस्ट तकरीबन मैं आपको बता रहा हूँ कि 20 मॉक टेस्ट लगाए जाएंगे और उससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला। अब जब बच्चे एग्ज़ाम देने जाएंगे और कुछ बच्चे जैसे अभी एग्ज़ाम दे के आए हैं, REASONING में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई किस चैप्टर को लेके, जो आपके बहुत लेंथी लेंथी क्वेश्चन थे जिनको पढ़ने में टाइम लग रहा था, जो व्याख्या सहित क्वेश्चन थे, जैसे निर्णय लेना, आपकी पजल, ये इस तरीके के क्वेश्चन थे, कथन निष्कर्ष, पूर्ण धारणाएं, यानी ये जो होंगे ये आपके मॉक टेस्ट में लगा दिए जाएंगे, आपको बिल्कुल भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आइए फटाफट से हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं। लेक्चर नंबर टू कैलेंडर का रहेगा। यहाँ पे बात करते हैं कि हमने कैलेंडर में कहाँ तक पढ़ा था। दूसरी क्लास यहाँ से जो स्टार्ट हो रही है और वो आज का पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनना बात को। यदि 15 अगस्त 2003 को शुक्रवार था तब 15 अगस्त 2015 को कौन सा दिन होगा? मैंने आपको यह बताया था कि कैलेंडर का अगर हमें कोई भी दिन निकालना है तो आपको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, आपको ऑड डेज निकालना आना चाहिए। अब ऑड डेज कैसे निकालते हैं मैं एक बार फिर बता रहा हूं क्या, कि जैसे अगर यहां से बात करें 2010 से बात कर रहे हैं और 2023 तक, ये वाला यहां से मैं आपको ऑड डेज निकालना सिखा रहा हूं। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको ये करना है कि इन दोनों के बीच का अंतर देखना है। अब इन दोनों के बीच का अंतर कितना बनेगा, यानी तेरह बनेगा। तो तेरह को हम डायरेक्टली सॉर्ट आउट ऐसे लिख सकते हैं कि आप सात से भाग दे दो। अब सात से भाग देंगे तो सात एकम सात यानी कितना बचेगा, तो आप ये कहेंगे जी यहां पे बचेगा छह, जो भी बचेगा वो यहां पे लिख दो। अब आप ये देखें कि दस के बाद लीप ईयर कौन सी आती है। लीप ईयर का क्या होता है, लीप ईयर का सीन ये होता है जिसके लास्ट के दो अंक चार से कटें।
क्यों चार से ही क्यों कटे? क्योंकि लीप ईयर हर चार वर्ष बाद आती है। अब ये बात करें तो दस के बाद कौन सी लीप ईयर आएगी, तो आप ये कहेंगे जी बारह, यानी इसका मतलब एक तो बारह होगी और एक सोलह होगी और एक कौन सी होगी बीस। फिर ध्यान से समझ लेना कि तेरह ये डिफरेंस बना और मैंने ये डायरेक्टली सात से भाग दे दिया। सात से भाग देने पर सात एकम सात और छः, यानी अब दस के बाद बारह और चार सोलह और चार बीस, बीस के बाद जाएंगे तो वो चौबीस जाएगा, यानी हमें चौबीस यानी तेईस तक ही जाना है बस। तो यानी हम ये कहेंगे छः और तीन नौ, नौ को सात से भाग देंगे कितना हो जाएगा, ये इसके ऑड डेज निकल के आ गए। बेटा इस क्वेश्चन के ऑड डेज नहीं है, बस मैं आपको ऑड डेज निकालना सिखा रहा था विषम दिन। क्वेश्चन पर तो हम अब चलेंगे। जैसे कि बात करें यहां से, आइए अब पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये पहला क्वेश्चन क्या था? पहला क्वेश्चन ये है, पंद्रह अगस्त 2003 को, पंद्रह अगस्त 2003 को कौन सा दिन है? ये बोला है इसने शुक्रवार। फिर आगे ये बोल रहा है कि पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त 2015 को कौन सा दिन होगा? बेटा ये बोल रहा है ऑड डेज निकालिए बस। ऑड डेज निकालेंगे तो मुझे ये बताइए कितने का डिफरेंस बनेगा, तो आप ये कहेंगे जी बारह का, यानी बारह का डिफरेंस जैसे ही ये हुआ तो इसका मतलब सात से डायरेक्टली यहीं पे भाग दे दो। ये चीज़ें मैंने बताई भी थी आपको। तो यहाँ से कितना बनेगा, सात एकम सात, यानी रिमाइंडर कितना बचा पाँच, यानी पाँच तो इन डिफरेंस का ऑड डेज आ गया, कंप्लीट ऑड डेज नहीं आया। अभी और चलेंगे। तीन के बाद मुझे ये बताइए कि तीन के बाद लीप ईयर कौन सी होती है? तीन के बाद लीप ईयर जो होगी वो चार होगी, यानी एक लीप ईयर तो होगी आपकी चार, और फिर कौन सी होगी आठ, फिर कौन सी होगी बारह, ये आपकी लीप ईयर होंगी। बारह के बाद जैसी अगली लीप ईयर पड़ेगी वो सोलह हो जाएगी, और हमें पंद्रह तक ही रुकना है बस, तो यहीं पर रोकना है। तो ऑड डेज जो बनेंगे वो कितने बनेंगे, पाँच और तीन आठ, यानी इसका मतलब सात से भाग दे दो। सात से भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा एक। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं? अब एक क्या करना है आपको, एक आपको ऐड करना है। क्यों? क्योंकि आपसे ये कह रहा है कि 15 अगस्त 2003 को शुक्रवार था, तो 15 अगस्त 2015 को कौन सा दिन होगा, यानी आपसे आने वाली तिथि पूछ रहा है। अब आने वाली तिथि पूछेगा तो क्या करेंगे कैलेंडर में प्लस, और पीछे की तिथि पूछेगा तो क्या करेंगे आप माइनस। तो आप क्या करेंगे प्लस, यानी शुक्रवार में अगर आप एक ऐड कर देंगे तो बच्चा आंसर बताइए आंसर क्या होगा, तो आप ये कहेंगे जी आंसर जो होगा शुक्रवार में एक ऐड कर दें, यानी शनिवार इस सवाल का आंसर। क्या मेरी बात को समझे आप? चलिए फटाफट से नोट करिए, फिर आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन के साथ।
आइए दूसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? 10 जनवरी 10 जनवरी 2010 को शनिवार था। ये आपका 10 जनवरी है। 10 जनवरी 2010 को क्या है बच्चा? 10 जनवरी 2010 को शनिवार है। तो 10 जनवरी 2029 को कौन सा दिन होगा? क्वेश्चन ये कह रहा है। देखिए इसकी डेट भी सेम है और मंथ भी सेम है, लेकिन ईयर अलग अलग है। वही पहला क्वेश्चन था। तो इनका डिफरेंट बताइए, डिफरेंस कितना होगा? तो इसका मतलब डिफरेंस जो होगा 19, 19 को 7 से भाग दे दो, 7 से भाग देंगे तो 7 दूनी 14, कितना बचेगा? 5। अब 10 के बाद काउंट करना स्टार्ट कर दो कि लीप ईयर कौन कौन सी होती हैं। तो लीप ईयर जो होंगी, एक तो 12 होगी, एक कौन सी होगी 16 होगी, और एक 20 और 4 24 और 4 28। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? 2010 से 2029। मैं फिर बता देना चाहता हूं कि क्या हुआ। हुआ ये कि इनका डिफरेंस, इनका डिफरेंस कितने का हुआ? इनका डिफरेंस 19 का, 19 को 7 से भाग देंगे तो 7 दूनी 14, कितना बचा? 5। 5 तो मैंने ये लिख दिया। अब आप ये बताइए कि 10 के बाद कौन कौन सी लीप ईयर होगी? एक तो होगी 12, एक होगी 16, एक होगी कौन सी 20, 20 और 4 24 और 4 28। ये आपकी लीप ईयर पड़ेंगी। तो कुल मिला के ये हुआ कितना? 5, ये रहा 6 7 8 9 10, यानी कुल मिला के 10 हो गया। 10 को 7 से भाग दे दें और कितना आएगा? 3। अब बच्चा ये बताइए कि 3 जुड़ेगा या माइनस होगा? तो 3 जुड़ेगा क्योंकि आने वाली तिथि पूछ रहा है। दिन क्या दिया है? शनिवार। तो शनिवार में जब आप 3 ऐड करेंगे तो आप क्या बनाएंगे? आप बनाएंगे इस सवाल का आंसर मंगलवार। भाई 3 जोड़ दो, सिंपल सी बात है, तो आंसर क्या बनेगा? मंगलवार। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? कोई डाउट बच्चा? आगे चलें थोड़ा सा, फटाफट से नोट करिए। ये लीजिए क्वेश्चन फिर ये है आपका। अब की बार देखा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है 10 अक्टूबर, कौन सा जी? 10 अक्टूबर 2019 को कौन सा दिन है? मंगलवार। तो 10 अक्टूबर 2009 को कौन सा दिन होगा? यहाँ पे ध्यान से समझना, अब की बार पिछली तिथि पूछ रहा है। अब पिछली का मतलब, इसका मतलब कैलेंडर क्या होगा? माइनस होगा। लेकिन माइनस तो तभी होगा जब आप सबसे पहले इसका ऑड डेज निकाल लेंगे। तो आइए ऑड डेज निकालते हैं पहले। यहाँ पे फिर ये देखेंगे कि डेट और मंथ सेम है, लेकिन ईयर आपकी अलग-अलग है। अब यहाँ से यहाँ तक की बात करिए कि ये डिफरेंस कितना होगा, तो बच्चा डिफरेंस जो होगा वो 10 का होगा। अच्छा, 10 का डिफरेंस होगा तो अगर मैं 7 से भाग दूं तो रिमाइंडर कितना होगा? तो रिमाइंडर जो बचेगा वो कितना बचेगा? 3। केवल 3 शेषफल बचेगा। आगे चलिए, अब यहां से बात करिए कि 19 से पहले कौन सी लीप ईयर पड़ी होगी, तो 19 से पहले जो होगी वो 16 रही होगी। तो 16 से पहले कौन सी रही होगी? तो वो आपकी रही होगी 12। 12 से पहले कौन सी रही होगी? तो आपका जवाब ये होगा 8। लेकिन हमें वहां तक थोड़ी जाना है, ध्यान से सुनना बात को, मैं क्या बताना चाह रहा हूं। या आप ये कह सकते हैं कि 9 के बाद कौन कौन सी पड़ेगी? 12 पड़ेगी और एक 16 पड़ेगी। बात समझे? और यानी हम ये कह सकते हैं कुल कितने ऑड डेज बने? ऑड डेज जो बने बच्चा वो 5 बने। कितने बने? 5 ऑड डेज बने। अब 5 ऑड डेज बने तो आप क्या करेंगे? आप ये कहेंगे जी कैलेंडर जो होगा वो माइनस होगा, क्योंकि पीछे की बात कर रहा है, तो माइनस पांच जाएंगे अब इसमें। इसका मतलब इस दिन में से 5 घटा दो आप। अब 5 घटाने में देखो बच्चे यहाँ पे थोड़ी सी तकलीफ होगी और कुछ भी नहीं, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। और उस टाइम को बचाने के लिए मैं आपको क्या बताने वाला हूं वो चीज़ ध्यान से समझना। मैं आपको ये बताने वाला हूं कि अगर कैलेंडर में आपसे 6 ऐड करवाए, अगर 6 ऐड करवाए तो आपको फटाफट से 1 माइनस कर देना है। और जैसे ही वो काम करेंगे, 6 ऐड करवाने की जगह 1 माइनस करेंगे, वही दिन आ जाएगा जहां आप पहुंचना चाह रहे थे। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? यानी अगर फिर 5 ऐड करवाए तो फिर क्या करेंगे, आप ये कहेंगे कि 2 माइनस कर दो। इसी प्रकार से अगर मैं आपसे ये कहूं कुल मिला के कि 6 घटवाए तो आपको क्या कर देना है, 1 प्लस कर देना है। अगर 5 घटवाए तो क्या कर देना है, 2 प्लस कर देना है। क्या मेरी बात को समझे आप? यानी अगर 5 आपसे जुड़वाए तो तुरंत आप 2 घटा दो, और जैसे ही 2 घटाएंगे तो आप वास्तविक दिन पे पहुंच जाएंगे। अगर आप 6 घटवाना चाहते हैं तो 1 ऐड कर दो, आप वहीं उसी दिन पे पहुंच जाएंगे। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? तो आपसे क्या कह रहा था, आपसे ये कह रहा था कि आपको मंगलवार में से 5 घटा दो। मंगलवार में से जब आप 5 घटाएंगे तो मैं आपसे ये कह रहा हूं जी 5 ना आप 2 ऐड कर दो, तो 2 ऐड करेंगे तो आंसर क्या बन चुका होगा बच्चे, मंगलवार में दो आंसर दो जोड़ेंगे तो आंसर बनेगा गुरुवार। कोई डाउट जी? नोट करिए फटाफट से।
करिए नोट। आगे बढ़े थोड़ा सा, चलिए बच्चा आगे चलिए। क्वेश्चन फिर वही क्वेश्चन है, 20 फरवरी 2004 को रविवार है तो 20 फरवरी 2009 को कौन सा दिन होगा? क्वेश्चन ये मैं आपको किसके लिए दे रहा हूं? होमवर्क एच डब्ल्यू। यानी कुल मिला के मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, इस सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन ने क्या कहा है, क्वेश्चन ने ये कहा है कि 20 मार्च 2024 को, क्या बोला इसने, इसने ये बोला कि 20 मार्च 2024 को कौन सा दिन है? रविवार। तो आपसे ये कह रहा है कि 20 मार्च 2012 को कौन सा दिन होगा। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है। यानी आप ये देखेंगे कि सबसे पहले हम क्या कहेंगे, सबसे पहले ऑड डेज ही निकालेंगे। अब ऑड डेज निकालने के लिए आप देख रहे हैं कि ये भी लीप ईयर है, ये भी लीप ईयर है, लेकिन एक सीन बन चुका है। अब आप ये देखेंगे कि लीप ईयर कौन सी काउंट होगी, या दोनों ही काउंट होंगी, या दोनों काउंट नहीं होंगी, या एक काउंट होगी। इस सवाल को बहुत ध्यान से समझना। आप 2024 से 2012 की तरफ जा रहे हैं, 2024 से 2012 की तरफ जा रहे हैं। चलिए मुझे ये बताएं आप 24 से 12 ऑड डेज कितने बनेंगे या डिफरेंस कितना बनेगा? डिफरेंस बनेगा बच्चा 12 का। अब 12 का डिफरेंस बनेगा तो आप 7 से भाग देंगे, 7 एकम 7 कितना बचेगा? 5। यानी ये जो डिफरेंस था, इनका जो ऑड डेज बनके तैयार हुआ वो कितना बनके तैयार हुआ? 5। आगे बढ़े थोड़ा सा, अब ये 24 है, 2024, तो आप ये कहेंगे जी 24 जो है वो 4 से कटता है पूरी तरीके से, लेकिन मैं आपसे ये कह रहा हूं कि क्या 24 को हम लेंगे या नहीं लेंगे, सवाल इस बात का है। अब 20 मार्च से 2012 की तरफ चल रहे हैं, तो मुझे ये बताइए 20 मार्च 2024 से, तो यानी 20 मार्च ये होगी, आगे होनी थी 21 मार्च डॉट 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 डॉट, फिर क्या होगी आपकी 29 मार्च। जो सवाल कह रहा है, सवाल ये कह रहा है 20 मार्च से पीछे की तरफ जा रहे हैं, यानी इसका मतलब हम पीछे की तरफ यहाँ चल रहे हैं, यहाँ 19 भी रही होगी डॉट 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 इस प्रकार से। अगर ये 2024 है तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि 2023 भी रहा होगा, 2022 भी रहा होगा। इसी प्रकार से हम ये कह रहे हैं कि कुल मिला के कि अगर बात करें यहां तक 2012 तक, 2012 में बैक होते होते 29 मार्च पे आएँगे 28 मार्च पे आएँगे, फिर आप ये कहेंगे कि 20 मार्च पे आ जाएँगे। तो यहाँ तक समझना खेल कि खेल क्या खेला गया सवाल के साथ, कि 24 जो है ना वो लीप ईयर है तो सही, लेकिन ये काउंट नहीं होगी। काउंट क्यों नहीं होगी? क्योंकि इसने ब्रेक मार दिया 29 मार्च को आने से पहले पहले। 29 मार्च है ना, हाँ ठीक है, सही है, 29 मार्च। अब 29 मार्च से पीछे की तरफ जैसे ही हम चलेंगे, 29 मार्च से पीछे चलेंगे तो आप ये देखेंगे कि 2024 में फरवरी पीछे पड़ेगी। ध्यान से समझना बात को, फरवरी पड़ेगी पीछे नहीं पड़ेगी? जी हाँ बिल्कुल पड़ेगी। इसका मतलब मैं ये कहूँगा कि 24 आपकी लीप ईयर काउंट होगी। उससे पहले कौन सी रही होगी? उससे पहले ये रही होगी 20, और 20 से पहले कौन सी रही होगी? तो आप ये कहेंगे 20 से पहले रही होगी 16, और 16 से पहले जो रही होगी वो 12। लेकिन अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि 12 जो है वो लीप ईयर होगी काउंट या नहीं होगी। मेरी बात ध्यान से समझना, मैं आपको ये बता रहा हूं कि 12 जो है ना वो 20 मार्च तक ही रुक चुका है, 20 मार्च तक वो पीछे गया ही नहीं, वो 2012 में फरवरी तक ही नहीं गया। और लीप ईयर का मतलब क्या होता है? लीप ईयर का मतलब ही ये होता है जो आपके 29 फरवरी पड़ जाए, ये 29 फरवरी तक ही नहीं पहुंचा, बैक मारते मारते ये 20 मार्च 2022 को ही रुक चुका है, 2012 को ही रुक चुका है, 20 मार्च 2012 को ही रुक चुका है। इसका मतलब हम ये कहेंगे कि ये 12 जो होगी ये आपकी लीप ईयर काउंट नहीं की जाएगी, लेकिन 2012 आपकी लीप ईयर होती है। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप? 2012 लीप ईयर होती है लेकिन काउंट नहीं की जाएगी। क्यों नहीं की जाएगी? क्योंकि बैक मारते मारते ही आपका 2020 मार्च तक ही रुक चुकी है, फरवरी तक नहीं पहुंचा। तो आपने ये देखा कि ये आपकी 24 भी काउंट होगी, 20 होगी, 20 से पहले 16, लेकिन 12 काउंट नहीं होगी। यानी इसका मतलब हम ये कहेंगे 5 और 3 8, 8 ऑड डेज बने, 7 से भाग देंगे, ऑड डेज बने, इसका कितना? 1। क्या मेरी बात को समझे? अब एक क्या करेंगे, एक माइनस, रविवार में से एक घटा दो तो आंसर क्या बनेगा बच्चा? आंसर बनेगा रविवार में से एक घटा दो, आंसर बनेगा आपका शनिवार। ये इस सवाल का आंसर है। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप? कोई डाउट बेटा किसी को? आगे बढ़ाएं, फटाफट से नोट करिए। मैं एक बार फिर बता देना चाहता हूं, रुको एक मिनट, रुको एक सेकंड। डिफरेंस कितने का है? 12 का। 7 से भाग देंगे कितना बना? 5। 5, इसका मतलब 24 आपकी लीप ईयर है जी। क्यों? क्योंकि 2024 से पीछे की तरफ जा रहा है कैलेंडर, 2024 से पीछे की तरफ, तो 24 है, फिर कौन सी 20 है, फिर कौन सी 16 है, लेकिन 12 काउंट नहीं होगी। 12 क्यों नहीं होगी? क्योंकि ये 20 मार्च पे ही अटक चुकी है, पीछे की तरफ नहीं गया ये।
तो हम ये कहेंगे पाँच तीन आठ, आठ को सात से भाग देंगे, कितना बनेगा? एक। एक इसमें से क्या घटाएँगे, क्योंकि पीछे का पूछ रहा है, इसका मतलब रविवार में से एक दिन घटा दो, क्या बनेगा आंसर? शनिवार इस सवाल का आंसर। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फटाफट से आइए बेटा। क्वेश्चन ये लीजिए, क्वेश्चन क्या है? यदि 10 अगस्त 2020 को सोमवार था, तब 10 अगस्त 2009 को कौन सा दिन होगा? ध्यान से समझना, 10 अगस्त की बात कर रहा है, 10 अगस्त 2020 को क्या है? ये रहा सोमवार। तो आपसे ये कह रहा है कि 10 अगस्त 2009 को कौन सा दिन होगा? मेरे बच्चा आपको क्या करना है बेटा, आपको ये करना है, पहले आप डिफरेंस निकालिए, और डिफरेंस कितने बनेगा आपका? 11 का। और 11 का जैसे ही डिफरेंस बनेगा आपको किससे भाग देना है? सात से। सात से भाग देने पर कितना बनेगा? चार। अब आपको ये देखना कि लीप ईयर कौन कौन सी होंगी। अब 20 है, 20 से पीछे की तरफ जा रहा है ये कैलेंडर, तो फरवरी बीच में पड़ेगी रास्ते में, जी बिल्कुल, इसका मतलब 20 काउंट होगी। फिर कौन सी पड़ेगी? 20, 16 भी होगी, 16। फिर इसका मतलब आप मुझे एक बात बताइए, 12 भी पड़ेगी? जी हाँ, रास्ते में 12 भी पड़ेगी, क्योंकि 9 के बाद 12 और 12 इसका मतलब 16, 16 और 4 20, 20 भी काउंट होगी। क्या मेरी बात को समझे? यानी 4 और 3 7, 7 को 7 से भाग देंगे और डेज 0, यानी हम ये कहेंगे कि जो दिन है वही दिन रहेगा। कोई डाउट किसी बच्चे को? हाँ कि ना? चलिए हम्म, आइए, यानी इस सवाल का आंसर जो होगा वो इस सवाल का आंसर ये होगा, जो दिन था वही दिन रहेगा। क्यों? क्योंकि ओड डेज जीरो बना है, और जब जब ओड डेज जीरो बनता है उस केस में हमेशा वही दिन होता है। क्या मेरी बात को समझे आप? आगे बढ़े थोड़ा सा, चलिए आइए, उतार लो बेटा, ये लीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? 15 अगस्त 2005 को, 15 अगस्त 2005 को कौन सा दिन है? शुक्रवार। तो 29 अप्रैल, 29 अप्रैल 2005 को कौन सा दिन होगा? मेरे बच्चे ये टाइप सेकंड है। कौन सा टाइप है? ये टाइप सेकंड है। पहले टाइप क्या पढ़ रहे थे? पहले टाइप हम ये पढ़ रहे थे कि जब आपके डेट और मंथ सेम होते थे और ईयर आपकी अलग-अलग होती थी। लेकिन अब की बार क्या हुआ है? अब की बार आपकी ईयर सेम है लेकिन ये दिन अलग-अलग है। दिन भी आपके यहाँ पे देख रहे होंगे कि तारीख भी अलग-अलग है और महीने भी अलग-अलग हैं। तो उस केस में हम क्या करते हैं? उस केस में हम ये करते हैं, ध्यान से समझना बात को, कि केवल बस आपको ओड डेज पे ही फोकस रखना है कि हम ओड डेज निकाले कैसे। अब ओड डेज निकालेंगे तो ओड डेज कैसे निकालते हैं? अप्रैल से चलेंगे, हम स्टार्ट करेंगे अप्रैल से और अगस्त तक के बीच में। अप्रैल ये रहा और एक आपका मई और एक आपका यहाँ पे जून और फिर क्या जुलाई और फिर क्या अगस्त। ध्यान से समझना बात को। अप्रैल की अगर मैं बात करूं, अप्रैल 29 अप्रैल जा चुकी है, 29 अप्रैल तक। अप्रैल कितने का होता है? तो आप ये कहेंगे अप्रैल जो होता है वो 30 का होता है और 30 29 निकल चुके हैं तो इसका मतलब कितना बचा यहाँ से एक। मई कितने का होता है? 31 का। 31 में ओड डेज कितने होते हैं? तीन। क्यों? सात चौक अट्ठाईस कितने बचे? तीन। जून होता है 30 का, तो इसमें कितने बनेंगे? दो, क्योंकि सात चौक अट्ठाईस दो। जुलाई होता है 31 का, इसमें कितने बनेंगे? तीन। यानी जो महीना 30 का होगा उसमें ओड डेज दो और जो 31 का होगा उसमें ओड डेज तीन। ये मैंने आपको बता दिया है। लेकिन पूरा अगस्त नहीं लेना है, अगस्त 15 अगस्त तक की बात कर रहा है वो। अब कितने? 15 अगस्त। 15 अगस्त का मतलब सात दूनी चौदह, यहां से कितने बनेंगे? एक। तो मैं आपको ये बता रहा था, तीन और तीन छह, छह और एक सात, खत्म करो। कितना बचा? तीन। यानी इसका मतलब हम ये कहेंगे कि तीन क्या करेंगे? तीन ये करेंगे कि 15 अगस्त 2005 था और 29 अप्रैल 2005 पूछ रहा है, यानी कैलेंडर जो है वो कैलेंडर पीछे की तरफ जा रहा है। मेरी बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? कैलेंडर जो है वो पीछे की तरफ जा रहा है। तो आंसर बताइए, आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा आपका कहां गया? ये रहा। शुक्रवार में से आप क्या करेंगे? आप ये कहेंगे शुक्रवार में से आप तीन घटा दो। अब तीन घटाएंगे तो आंसर कहां गया इसका? मंगलवार। चलिए, कोई डाउट? आगे बढ़े थोड़ा सा। चलिए उतार लो पहले से। मैं एक बार फिर बता दूं क्या, सुन लो एक बार और। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। अप्रैल आपका तीस का होता है, तीस का होता है, उनतीस जा चुके हैं, इसका मतलब एक बचा। मई, मई की अगर हम बात करें तो इकतीस का होता है तीन, जून तीस का होता है तो दो, जुलाई इकतीस का होता है तीन, अगस्त पंद्रह अगस्त तक की बात कर रहा है, पंद्रह अगस्त तक की बात कर रहा है, इसका मतलब सात दूनी चौदह यानी एक, तीन तीन छः और एक सात, दो और एक तीन, तीन, इसका मतलब क्या करेंगे आप? घटाएंगे, क्योंकि कैलेंडर पीछे की तरफ रिवाइज हो रहा है। और जब कैलेंडर पीछे की तरफ रिवाइज होगा तो उस केस में क्या करेंगे आप? माइनस करेंगे। और शुक्रवार में से तीन घटाएंगे तो आंसर क्या बनेगा? आंसर ये रहा। नहीं नहीं नहीं, आंसर तो ये बनेगा मंगलवार, ये नहीं। चलिए आइए ध्यान से सुनते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आंसर क्या बताया था मैंने? चल कैसे नहीं रहा, ये रहा मंगलवार। आगे चलें, आइए भाई अगले क्वेश्चन की तरफ। बताइए इस सवाल का आंसर फटाफट से, क्या कह रहे हैं। 6 अगस्त 2020 को गुरुवार था, तो 1 जनवरी 2020 को कौन सा दिन था? चलिए बताइए इस सवाल को। चलो 6 अगस्त 2020 को कौन सा दिन है? गुरुवार। तो आपसे ये कह रहा है कि 1 जनवरी, देखो कैलेंडर फिर रिवाइज हो रहा है, पीछे की तरफ जा रहा है ये, तो 2020 को कौन सा दिन होगा? तो हमें जनवरी से लेके कहां तक जाना है? हमें जनवरी से अगस्त तक जाना है। तो जनवरी आपका ये रहा, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त, यानी अगस्त के कितने दिन लेने पड़ेंगे? छह। आइए जनवरी, एक जनवरी निकल चुकी है, जनवरी इकतीस की होती है हर केस में, एक निकल चुकी है, कितना बचा? तीस दिन बच रहे हैं, और तीस में सात से भाग देंगे तो सात चौक अट्ठाईस कितना? दो। अब ध्यान से समझना बात को, 6 अगस्त 2020, 1 जनवरी 2020, यानी इसका मतलब ये जो है ये आपकी लीप ईयर है, और जैसे ही ये आपकी लीप ईयर है तो ये जो है ये आपका पीछे की तरफ जा रहा है, तो फरवरी रास्ते में पड़ेगी। भाई कैसे? क्योंकि अगस्त, अगस्त से पहले जुलाई, जुलाई से पहले कौन सा रहा होगा आपका? जून, जून से पहले मई। इस प्रकार से आप देखेंगे कि जनवरी तक पहुंचेंगे तो फरवरी पड़ेगी रास्ते में, नहीं पड़ेगी? पड़ेगी, पड़ेगी। तो इसका मतलब क्या लेंगे हम? उनतीस, उनतीस को सात से भाग देंगे, सात चौक अट्ठाईस कितना बनेगा आपका? एक, फरवरी एक। मार्च इकतीस का होता है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त की ये रहा। ये मैंने आपको ऑड डेज बता दिए थे। जो भी महीना तीस का होगा उसके लिए मैंने दो रख दिया है, और जो भी महीना आपका इकतीस का होगा उसके लिए तीन रख दिया है, और जो महीना इकत-, आपका उनतीस का था उसके लिए मैंने एक रखा है। लेकिन ये छः कहाँ से आया? मैंने बता दिया था कि केवल ये छः अगस्त तक की बात कर रहा है। ऑड डेज निकालिए फटाफट से, छः और एक, दो और दो चार और तीन सात, तीन और दो पांच और तीन आठ, आठ इसका मतलब सात से भाग देंगे तो कितना बनेगा? तो आप ये कहेंगे जी एक ऑड डेज। लेकिन एक ऑड डेज इसका मतलब आप ये जान सकते हैं कि एक घटाएंगे या जोड़ेंगे, तो इसमें एक जो करेंगे, क्योंकि कैलेंडर पीछे की तरफ जा रहा है, कैलेंडर जब पीछे की तरफ जाता है तो इसका मतलब एक माइनस करते हैं। गुरुवार में से एक दिन घटा दो, आंसर क्या बनेगा? बुधवार। इस सवाल का आंसर। क्या मेरी बात को समझे आप? गुरुवार में से एक दिन घटा दो, आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा आपका बुधवार। आगे चले जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन ये रहा, 25 फरवरी 2005, 25 फरवरी 2005 को कौन सा दिन है? सोमवार है। तो 25 मार्च, 25 मार्च 2005 को कौन सा दिन होगा? बेटा क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है। फिर आपकी कहानी वही बन चुकी है, 25 फरवरी और 25 मार्च, यानी ईयर जो है वो आपके सेम है। फरवरी से लेके चलते हैं हम, फरवरी और ये आपका मार्च। कैलेंडर अब की बार आगे की तरफ जा रहा है, कैलेंडर अब की बार आगे की तरफ जा रहा है। फरवरी आपके 25 दिन तो निकल गए, कितने दिन बचे आपके पास? तो फरवरी या तो 28 की होती है या 29 की होती है। 29 की कब होती है? जब आपकी लीप ईयर हो। ये लीप ईयर नहीं है, इसका मतलब 25 निकल गए, कितने बचे? 3 बचे। कितने बचे? 3। अब आगे मुझे ये बताइए कि 3 बचे तो मार्च 25 की बात कर रहा है, तो 25 यहाँ पे लिख दो। 25 यहाँ पे लिखने के बाद 25 और 3 कितने हो जाएंगे? 28। अब 28 को जब आप किससे भाग देंगे? 28 को 7 से भाग देंगे तो रिमाइंडर जो बनेगा वो क्या बनेगा? 0। यानी कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि इस सवाल का आंसर जो बनेगा, क्योंकि ऑड डेज जो है, ऑड डेज आपके 0 आ चुके हैं, ऑड डेज आपके 0 आ चुके हैं, और जब आपके ऑड डेज 0 आ जाएं वही दिन हो जाता है, यानी सवाल का आंसर बनेगा सोमवार। क्या मेरी बात को समझे? फिर मैं एक बार रिपीट कर देता हूं क्या कि फरवरी से और मार्च तक की कहानी है, फरवरी से मार्च तक की कहानी है। फरवरी ये रही और मार्च ये रहा। फरवरी आपकी 28 की है, 3 ये रहे और 25 मार्च, 25 और 3 28। 28 को हम 7 से भाग देंगे तो जब 7 से भाग देंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा, यानी 0, और 0 का मतलब सोमवार। ये इस सवाल का आंसर है। क्या मेरी बात को समझे? कोई डाउट जी किसी को? थोड़ा सा आगे बढ़ाएं सवाल को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे फटाफट से। ये रहा, यदि 10 अगस्त 2020 को सोमवार था, 10 अगस्त और 2020 को कौन सा दिन था? सोमवार है, ये रहा। तो 31 दिसंबर, तो 31 दिसंबर 2020 को कौन सा दिन होगा? क्वेश्चन आपसे ही कह रहा है। चलिए आइए, आपकी डेट वही है, मंथ आपकी डेट अलग है, मंथ अलग अलग है, लेकिन ईयर समान है। अगर मैं आपसे यहाँ से बात करें, अगस्त की बात करें, अगस्त से चलना है दिसंबर तक, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और आपका आपका दिसंबर है, यहाँ तक चलना है बस, ठीक है।
अगस्त ये बताएँ आप, अगस्त जो होता है वो कितने का होता है? 31 का, यानी 10 अगस्त निकल चुके हैं, कितने बच रहे हैं आपके पास? 21। और 21 का ऑड डेज क्या होता है? 21 का ऑड डेज जो होता है वो जीरो होता है, यानी इसका मतलब अगस्त में बचे हुए दिनों का ऑड डेज जीरो हो जाएगा। सितंबर कितने का होता है? सितंबर आपका कितने का होता है बेटा? 30 का, और सात चौक अट्ठाईस, यानी यहां से कितने? दो। अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, यानी इकतीस दिसंबर की बात कर रहा है, यानी सात चौक अट्ठाईस, यानी पूरा महीना लेना पड़ेगा, यानी हम ये कहेंगे तीन। कुल मिला के क्या मैं आपसे ये कह सकता हूँ, ये खत्म, दो दो चार और तीन सात, यानी तीन इसमें क्या कर दें, आगे की तरफ पूछेगा तो प्लस और पीछे की तरफ कैलेंडर रिवाइज करेगा तो माइनस, तीन जोड़ दें, यानी 10 अगस्त से 31 दिसंबर आगे की तरफ बात कर रहा है, और जब इसमें आप तीन जोड़ेंगे तो आंसर बच्चा, आंसर बताइए क्या होगा। बृहस्पति कहाँ है? ये रहा, ये इस सवाल का आंसर। कोई डाउट है जी किसी बच्चे को? जी बोलिए, कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? आगे चलें थोड़ा सा, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए यहाँ पे क्वेश्चन है, करिए, टाइम है आपके लिए दस सेकंड। चलिए भाई लगाते हैं क्वेश्चन को। चलिए क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका 15 अगस्त 2003 को, किसको? 2003 को, कौन सा दिन है? रविवार। तो 27 मई, 27 मई 2015 को कौन सा दिन होगा? ओ भाई साहब कितना मजे का क्वेश्चन है। क्या देखा आपने? आपने ये देखा कि ये जो है अब की बार डेट भी अलग है और मंथ भी अलग है और ईयर भी अलग है। पहला टाइप क्या था? पहला टाइप आपका ये था, कुल मिला के बस केवल आपकी ईयर चेंज थी, ईयर यानी डेट और मंथ आपके क्या थे? सेम थे, लेकिन ईयर अलग थी। दूसरा टाइप आपने क्या देखा था? ये रहा, मैं दिखा देता हूं दूसरा टाइप, यानी आपकी ईयर सेम थी, ये अलग अलग थी। लेकिन तीसरा टाइप, तीसरा टाइप है क्या? तीसरा टाइप बेटा आपका ये है कि आपकी डेट भी अलग है, मंथ भी अलग है और ईयर भी अलग है, तीनों चीजें अलग अलग हैं। बात समझ रहे हो? तो कैसे करेंगे? चलिए आइए फटाफट से करिए फटाफट।
आओ, दो भागों में तोड़ दो इसको। कैसे? आ जाओ, ये टाइप फर्स्ट में बना लो और ये टाइप सेकंड में, और सवाल कर दो खत्म बिल्कुल। अब 2003 से 2015 की तरफ चलिए, पहले इनका डिफरेंस निकालिए। डिफरेंस कितने का आएगा? 12 का। अब 12 में मुझे ये बताएं कि 12 में आपके ऑड डेज यानी 7 से भाग दे दें तो क्या बनेगा? 5। अब 3 के बाद लीप ईयर क्या होगी? 4 होगी, और एक आपकी 8 होगी, और एक आपकी क्या होगी? और एक आपकी 12 होगी। बात समझ लो, 3 और 15 के बीच डिफरेंस कितने का? 12 का। 7 से भाग देंगे 5, फिर 3 के बाद लीप ईयर 4 होगी, 8 होगी, 12 होगी। 5 और 3 8, 8 का ऑड डेज क्या बनेगा? 8 का ऑड डेज जो बनेगा वो क्या बनेगा? 7 से भाग देने पर 1। लेकिन यह ध्यान से सुनना बात को, ये ये दोनों भाग है ना, ये ये अलग भाग बना दिया मैंने और इसको अलग भाग। ये 3 से 15 हो रहा है, आगे की तरफ जा रहा है, तो यानी इसमें प्लस वन होगा यहाँ पे ऑड डेज। सारे सवाल का ऑड डेज प्लस वन नहीं आया है, अभी इस भाग का ऑड डेज प्लस वन आया है। अब यहां से बात करिए, 15 अगस्त और मई, यानी अगस्त और अगस्त से पहले कौन सा पड़ा होगा, या मई से चल देते हैं हम, यानी मई, जून और जुलाई और आपका अगस्त। आ जाओ बेटा निकालते हैं। 27 मई निकल चुकी है, मई जो होती है आपकी 31 की होती है, और 7 से भाग दें तो कितना बचेगा? 4, यानी ऑड डेज यहां से क्या बनेंगे? यहां से 4। फिर समझ लेना बात को ध्यान से कि 27 निकल चुकी है और 27 जैसे ही निकली है आपका 31 का मई होता है, 4 बच रहे हैं। मई के बाद पड़ेगा जून, और जून होता है 30 का, और जो महीना 30 का होता है उसमें ऑड डेज हो जाते हैं 2, क्योंकि सात चौक अट्ठाईस दो। जुलाई आपकी 31 की, लेकिन 15 अगस्त तक की बात कर रहा है। 15 अगस्त का मतलब सात दूनी चौदह यानी एक, चार और तीन सात, चार और तीन सात, और दो और एक तीन। लेकिन ये अगस्त से मई पीछे की तरफ जा रहा है, अगस्त से मई पीछे की तरफ जा रहा है, यानी हम ये कहेंगे दो और एक तीन, यानी ये किस चीज के हो जाएंगे? माइनस के, यानी माइनस के तीन ऑड डेज ये हैं और प्लस के वन ये हैं। ओवरऑल जो निकल के आएगा तो वो क्या निकल के आएगा? माइनस दो। कैसे? कि प्लस वन माइनस तीन, यानी माइनस तीन प्लस वन बराबर क्या होते हैं? माइनस दो। क्या मेरी बात को समझे आप? अब आपको इस में से माइनस दो कर देने हैं। अब माइनस दो करेंगे तो कोई भी बच्चा बता देगा, माइनस दो करेंगे जो आपका प्रेजेंट टाइम दिया हुआ है क्या है? रविवार। और रविवार में से आप दो घटाएंगे तो शुक्रवार इस सवाल का आंसर बन चुका होगा। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप? हाँ कि ना?
आगे बढ़ाएं जी इसको, फिर मैं एक बार बता देता हूं। तीन से पंद्रह कितने का डिफरेंस है? बारह का। बारह का मतलब सात से भाग देंगे पाँच। कौन कौन सी लीप ईयर पड़ेंगी? चार पड़ेगी, आठ पड़ेगी, बारह पड़ेगी, पाँच तीन आठ, आठ को सात से भाग देंगे एक। यहां से बात करेंगे पंद्रह अगस्त, ये क्या बना आपका? मई, जून, जुलाई, अगस्त, सत्ताईस दिन निकल चुके हैं मई में, कितना? चार, ये रहा चार, यानी जून दो, जुलाई तीन, अगस्त पंद्रह अगस्त तक सात दून चौदह एक, प्लस तीन बन रहा है क्योंकि दो और एक तीन, तीन बन रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या बन रहा है? माइनस का तीन होगा, लेकिन क्यों? क्योंकि अगस्त से मई की तरफ जा रहा है माइनस, और ये क्या प्लस, ओवरऑल माइनस दो, रविवार में से माइनस दो, आंसर फाइनल। कोई डाउट? आगे बढ़ें, चलिए आइए फटाफट करिए क्वेश्चन को। यूपी पुलिस को देखते हुए जल्द ही सीरीज स्टार्ट होगी आपकी मॉक टेस्ट की। मॉक टेस्ट में बच्चा बहुत दिक्कत आती है आप लोगों को। आपने देखा होगा जब आप यूपी पुलिस का पेपर दे के आए हैं तो उसमें आप देख रहे होंगे क्या कि जो REASONING के लेंथी लेंथी क्वेश्चन आ रहे थे, जैसे निर्णय लेना, कथन निष्कर्ष, इस प्रकार के क्वेश्चन थे, पूर्ण धारणाएं, कथन तर्क, तो बच्चे छोड़ के आ रहे थे। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? तो यानी कुल मिला के हम ये कह रहे हैं कि मैं तकरीबन आपको बीस मॉक टेस्ट लगाऊंगा, बस वहीं उन्हीं को कर लेना, वहीं से ही भला हो जाएगा आपको, ज़्यादा आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। समझ रहे हैं बात को, नहीं समझ रहे? चलिए आइए, बारहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये घूम रहा। आइए क्वेश्चन क्या है? इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को कौन सा दिन है? शनिवार। प्रेजेंट टाइम ये रहा। इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर दो हज़ार सात को कौन सा दिन होगा? चलो क्या करना है, दो भागों में बांट दो, ये अलग और ये अलग। पहले इसका निकालिए। यहां से बात करी जाए तो इनका डिफरेंस कितने का है? छह का, तो छह मैंने ये चिपका दिया। अब तेरह से पहले कौन सी पड़ी होगी ऑड डेज? बारह। बारह से पहले कौन सी रही होगी? आठ। लेकिन ना, ये तो सात से बात कर रहा है, आठ रास्ते में आएगी नहीं आएगी? जी हाँ, आठ रास्ते में आएगी। यानी कुल मिला के तेरह से बाद की बात करेंगे, तेरह के पीछे की तरफ चलेंगे, बारह भी पड़ेगी रास्ते में और एक कौन सी पड़ेगी? एक आपकी आठ भी पड़ेगी। और छः और दो आठ, यानी इसका मतलब आठ को सात से भाग देंगे, क्या आएगा? माइनस एक। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप?
कोई डाउट? चलिए आइए, माइनस एक बन चुका है यहां से यहां तक। अब अगर बात करें किसकी, दिसंबर अक्टूबर, अक्टूबर ये रहा और नवंबर ये रहा और दिसंबर ये रहा। इकतीस अक्टूबर फाइनल हो चुका है, कोई कुछ भी नहीं लेना है। नवंबर की बात करेंगे तो नवंबर में यहाँ से बात करिए, आइए ध्यान से। नवंबर, नवंबर कितने का होता है? तीस का, यानी कितने लेंगे? दो। इकतीस दिसंबर का मतलब तीन, तीन और दो पांच, पांच किसके? माइनस के, माइनस के पांच और माइनस का एक, माइनस के पांच और माइनस का एक, यहां का भाग माइनस पांच, यहां का भाग माइनस एक, यानी कुल मिला के क्या हो जाएगा? माइनस का छह। अब हम क्या कहेंगे, हम ये कहेंगे जो दिन है उसमें से माइनस छह घटा दो। अब माइनस छह जैसे ही आप घटाने की कोशिश करेंगे फिर वही कहानी। और मैंने आपको एक बात बताई थी क्या, कि आपको माइनस छह मत करो, प्लस वन कर दो, और शनिवार में आप एक जोड़ दो बच्चा, और आंसर कोई भी बता देगा क्या आएगा आंसर। शनिवार में एक जोड़ दो, रविवार इस सवाल का आंसर। कोई डाउट? करिए फटाफट से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवां क्वेश्चन आपका ये रहा। आइए क्वेश्चन क्या है, 20 फरवरी 2004 को आपका ये दिन है शुक्रवार, तो 20 मार्च 2016 को कौन सा दिन होगा? अब यहाँ पे ऑड डेज निकालनी थोड़ी सी मुश्किल सी लग रही होगी आपको, लेकिन कुछ भी मुश्किल नहीं है। आइए करते हैं, दो भागों में बांट दो इसको, फिर वही ये रहा, ठीक है। मुझे ये बताएं आप, 2004 से और 2016, 20 फरवरी है, पीछे की तरफ जा रहे हैं, पहले डिफरेंस बताइए कितने का, 12 का। 7 से भाग देंगे कितना बनेगा? 5। कितना बनेगा बेटा? 5। 5 को अब 4 क्या मैं लीप ईयर काउंट करूं? ध्यान से सुनना बात को, क्योंकि 20 फरवरी 2004 से पीछे की तरफ जा रहे हैं हम, तो आप ये कहेंगे कि ये बैक ही मार रहे हैं 29 फरवरी को आने से, यानी 20 फरवरी से आगे की तरफ चल रहे हैं हम, और 20 मार्च 2016 की बात कर रहे हैं। तो आप देखेंगे कि रास्ते में आपकी 29 फरवरी पड़ेगी, यानी 2004 आपका काउंट होगा या नहीं होगा? तो आप ये कहेंगे जी हाँ बिल्कुल 2004 आपका काउंट होगा। होगा क्यों? क्योंकि आगे की तरफ जा रहे हैं, 29 फरवरी रास्ते में पड़ेगी। अब आगे चलिए, फिर क्या होगी? चार होगा, आठ होगा, बारह भी होगा, सोलह की बताइए, सोलह की शर्त क्या होगी? सोलह, बीस मार्च 2016 तक पहुंचते पहुंचते अगर मैं आपसे बात करूं तो आप ये कहेंगे जी बिल्कुल हाँ फरवरी रास्ते में पड़ेगी, इसका मतलब सोलह भी काउंट होगा। फिर समझो बात को, बारह पाँच चार आपका लीप ईयर काउंट होगा और आठ भी होगा, फिर बारह भी होगा और सोलह भी होगा। तो कुल मिला के अगर मैं आपसे बात करूं ये टोटल कितना बन के तैयार हुआ? नौ, और नौ को सात से भाग देंगे कितना बनेगा? दो, और दो किसका? प्लस का। यहां से ऑड डेज प्लस दो निकल के आया। बात समझे? अब फरवरी और मार्च निकाल दो डायरेक्टली। फरवरी की बात करें तो मुझे ये बताइए फरवरी कितने की होती है? तो आपका जवाब ये होगा 28 की भी होती है, 29 की भी। लेकिन अब की बार हम यहाँ पे कितने बचेंगे? नौ नहीं आठ। क्यों? क्योंकि सुनना ध्यान से, क्योंकि जो एक्स्ट्रा दिन था वो मैंने यहीं पे काउंट कर दिया है, यहां पे काउंट करने की जरूरत नहीं है दो दो बार। मेरी बात को समझ रहे हैं? यानी फरवरी की अगर बात करें तो इसमें कितने दिन बच रहे हैं? आठ। और मार्च, 20 मार्च का मतलब ये रहा, और 20 और 8 28, यहाँ से ऑड डेज कितना? जीरो, और जीरो प्लस दो, यहाँ से जीरो बने और यहाँ पे ओवरऑल कितने? दो, और दो ऐड कर दो, टोटल कितने बने? दो। दो ऐड करेंगे तो आंसर बोलिए क्या होगा, क्योंकि क्या दिन है आपका? शुक्रवार, और शुक्रवार में दो ऐड करेंगे तो आंसर क्या बनेगा? रविवार। इस सवाल का आंसर। क्या मेरी बात को समझ रहे हैं आप? आगे बढ़े जी थोड़ा सा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदहवा क्वेश्चन, चौदहवा क्वेश्चन देखें आप। 10 अगस्त 2020 को क्या है? सोमवार। ये आपका दिन, ये यहाँ पे भी लिख रखा है इसने सोमवार। आगे क्या कह रहा है? 5 जनवरी और उन्नीस सौ सत्तानवे, कितना अच्छा क्वेश्चन दिया, उन्नीस सौ सत्तानवे। और डेज बताइए। चलिए क्या करेंगे, सबसे पहले ऑड डेज निकालेंगे। ऑड डेज निकालने के लिए मैंने तरीका बता दिया है क्या, इन दोनों के बीच का डिफरेंस। अब बीच का डिफरेंस कितना आएगा बच्चों? बीच का डिफरेंस आएगा तेईस, तेईस को सात से भाग देंगे कितना हो जाएगा? दो।
अब क्वेश्चन ये कहता है कि 10 अगस्त 2020 से 5 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे पीछे की तरफ जा रहा है, ये आगे की तरफ नहीं जा रहा, पीछे की तरफ। तो फरवरी काउंट होगी, ये लीप ईयर काउंट होगी नहीं होगी? जी बिल्कुल लीप ईयर काउंट होगी। कारण, कारण ये लीप वर्ष इस वजह से काउंट होगी क्योंकि फरवरी बीच में पड़ जाएगी। लेकिन सुनो, अगर ये 2000 सपोज करो यहाँ पे ये 2020 है और ये क्या हो जाता दो हज़ार सैंतीस हो जाता, तो ये लीप ईयर काउंट नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये फरवरी को पीछे छोड़ आई है, ये 10 अगस्त से आगे की स्टार्ट हुई है। लेकिन ये है तो सही, लेकिन ये काउंट नहीं होगी। अगर आपसे मैं ये पूछ लूँ सिंपल सी भाषा में, क्या ये आपकी लीप ईयर है, तो आप ये कहेंगे चार से भाग दे दो, हाँ पूरी कटेगी, यानी लीप ईयर है। लेकिन इसके अकॉर्डिंग करें, लीप ईयर यानी फरवरी की बात कर रहा हूँ मैं, फरवरी अब रास्ते में नहीं पड़ेगी क्योंकि आगे की तरफ जा रहा है, सैंतीस पे भाग रहा है कैलेंडर, यानी फरवरी बीच में नहीं आएगी। यानी कुल मिला के मैं आपसे क्या बताना चाह रहा हूँ, कुल मिला के ये बताना चाह रहा था, सवाल आपसे उन्नीस सौ सत्तानवे की बात कर रहा था। कितने का डिफरेंस है? तेईस का। तेईस को सात से भाग देंगे, सात ते इक्कीस, कितने बच्चे आपके पास? दो। अब दो से आगे चलिए, फरवरी यहां से बात करेंगे, फरवरी इंक्लूड नहीं होगी तो इसका मतलब बीस भी जो होगी वो आपकी लीप ईयर काउंट नहीं करेंगे। क्या होगी फिर? सोलह होगी, बारह होगी, आठ होगी और चार होगी, और बीच में दो हजार भी पड़ेगा रास्ते में, वो भी काउंट होगी। तो ये टोटल कितनी हो जाएगी? तीन चार पाँच छः सात, दो और दो चार और तीन सात, यानी यहाँ से यहाँ तक का ऑड डेज कितना बन गया? जीरो। कितना बन गया बेटा? जीरो। अब जनवरी से बात करते हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, और बात कर रहे थे अगस्त की। जनवरी की बात करेंगे तो जनवरी कितने की हो जाएगी? तो आप ये कहेंगे जी पाँच जनवरी निकल चुकी है, कितने बचे आपके पास? जनवरी इकतीस की होती है तो छब्बीस बचे, सात या इक्कीस, इक्कीस यानी कुल मिला के हम ये कहेंगे पाँच। क्या मेरी बात को समझे आप? फरवरी क्या लेंगे हम? जीरो ही लेंगे। मार्च क्या लेंगे? तीन लेंगे। अप्रैल क्या लेंगे? दो। मई तीन, जून दो, जुलाई की बात करें तो तीन, लेकिन दस अगस्त सात एकम सात अगस्त, अगस्त का ये रहा तीन, दो और दो चार और तीन सात ये खत्म, पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह और तीन चौदह ये भी खत्म, यानी यहाँ से भी क्या बन गया? जीरो। फिर समझना पाँच तीन आठ और दो दस और तीन तेरह और दो पंद्रह और तीन पंद्रह और तीन अट्ठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस को सात से भाग देंगे जीरो, यानी जो दिन है वही दिन रहेगा। यानी इस सवाल का आंसर एक बार चेक करेंगे क्या बनेगा? सोमवार, जो दिन था वही। एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं मैं, क्या है कि 10 अगस्त 2020 को ये 5 जनवरी 2000 पाँच जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को। डिफरेंस देखेंगे सबसे पहले, अब डिफरेंस देखेंगे तो कितने का आएगा? तेईस का, सात से भाग देंगे, सात इक्कीस, दो, बीस आपकी लीप ईयर काउंट नहीं होगी, क्या होगी फिर इसका मतलब? ये सोलह होगी, बारह होगी, आठ होगी, चार होगी और दो हज़ार भी होगी, यानी ये टोटल कितने हो जाएँगे? सात, ज़ीरो। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। जनवरी आपके पाँच दिन निकल चुके हैं, पाँच दिन, छब्बीस बचे, सात इक्कीस, कितने बचे? पाँच। ज़ीरो, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये कोड लिखने के बाद सबको ऐड कर दो, यानी इसका मतलब डेट जो बनेगा वो ज़ीरो बनेगा, जो दिन था वही दिन रहेगा। क्या मेरी बात को आप समझ रहे हैं? हाँ कि ना? नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा प्यारा है कि 30, यदि 30 अप्रैल 2004 को शनिवार है था तो 25 जनवरी को कौन सा दिन होगा? क्वेश्चन ये आपका होमवर्क के लिए दिया जाता है। किसके लिए? होमवर्क के लिए। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। देखिए मुझे एक बात बताइए कि ये क्लास आपको कैसी लगी, तो आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। Thanks for watching. Next class में फिर अगला पार्ट लेके आएंगे, जो कि अगले पार्ट में हम इसको पूरी तरीके से कवर कर लेंगे। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अब बहुत ही जल्दी मॉक टेस्ट की यूपी पुलिस की सीरीज लेकर आ रहा हूं, बहुत ही ज़बरदस्त जानदार, जो कि आपके एग्जाम के लिए आपको लाभदायक होने वाली है। तो नमस्कार, जय हिंद।